नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel security Gyan. उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोग सब अच्छे हैं, स्वस्थ हैं और अच्छे से अपना जिम्मेवारियां निभा रहे हैं। तो दोस्तों आज का जो विषय है वो है security guards interview question and answers on fire. Fire के संबंधित, आग के संबंधित interview में पूछे जाने वाले जो भी सवाल जवाब है उसके ऊपर आज मैं आपको जानकारी दूंगा। तो बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आप न्यू विजिटर्स हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंचेगा, आप उसको सबसे पहले देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जो interview देने के लिए जा रहा है उनके लिए ये हेल्पफुल रहेगा, जो भी सुरक्षाकर्मी के काम कर रहा है तो उनके लिए भी ये हेल्पफुल है, क्योंकि फायर के संबंधित कोई भी क्वेश्चंस अगर आपके मन में है तो आप उस क्वेश्चंस का जो डाउट है, उस क्वेश्चंस का जो आंसर है आप इसमें से क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बड़ा हेल्पफुल रहेगा आपको आग के संबंधित जो कि कुछ भी क्वेश्चंस आपके मन में है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, तो उसका रिप्लाई मैं ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों आग एक बड़ा खतरा है जो कि यूनिट की सुरक्षा के लिए आग के संबंधित मतलब एक सुरक्षाकर्मी को जानकारी होना चाहिए कि कैसे वो आग को कंट्रोल करेंगे, कैसे वो आग बुझाएंगे, आग लगने से क्या करना है। तो ये सारा जो जानकारी है सुरक्षाकर्मी को पता होना चाहिए, तभी आप इस यूनिट का जान मान के नुकसान आप रक्षा कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए इसके ऊपर interview में ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसके लिए फायर के संबंधित पहले भी मैंने क्वेश्चन आंसर्स ऐसे मैंने अपलोड किया, तो उसको भी आप उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं अपना चैनल में जाके। तो आज जो मैंने 10 क्वेश्चंस का सेट मैंने बनाया तो वो भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ज़्यादातर interview में ये क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो चलिए एक एक करके वो क्वेश्चंस क्या है और उसका आंसर क्या है इसके बारे में अभी मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। तो चलिए एक पहला जो क्वेश्चन है, एक number, what is FIRE fire stand for? कि फायर का भी एक इनर मीनिंग है, जो FIRE ये ज़्यादातर पूछा जाता है कि फायर का जो इनर मीनिंग है वो क्या है। तो ये F मतलब एक एक लेटर का एक एक मीनिंग किया जाता है। जैसे F stand for find the location, Then I stand for inform, inform to the authority, AUTHO, मैं इधर लिख देता हूँ AUTHORITY, inform to the authority. Then R stand for restrict the fire and E stand for extinguish the fire. तो आप समझ गए फायर का जो इनर मीनिंग है, तो इसी में पता चलता है कि हमें क्या करना चाहिए। तो F find the location, जैसे कहाँ पे आग लगा हुआ है। Then I inform to the authority, आप अपने सीनियर को इन्फॉर्म कीजिए, सुपरवाइजर हो या कोई भी आप इन्फॉर्म कीजिए, मैनेजर हो। Then restrict the fire, R stand for restrict the fire, means आग को आप रेस्ट्रिक्ट करेंगे, कम करेंगे। Then E stand for extinguish the fire, मतलब आग को बुझाएंगे। तो ये फायर का मतलब है कि फायर के अंदर ही जो जितने ये चार अल्फाबेट्स, ये अल्फाबेट्स का अलग अलग मीनिंग किया गया, इसी से पता चलता है कि हमें क्या करना चाहिए, आग लगने से हमें क्या करना चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट है, अगर आप इसको नोट कर सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, how many types of fire, ये ज़्यादातर पूछा ही जाता है। How many types of fire मतलब आग कितने प्रकार का है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। जो भी दहनशील पदार्थ होता है उसके हिसाब से तो आग है 6 प्रकार, मतलब 6 प्रकार की आग। तो मैं आपको बता देता हूँ 6 प्रकार, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। Type of fire, type of fire A, class A, then class B, then class C, then class D, then class E, then class F। तो आग 6 प्रकार होता है। 6 प्रकार में क्लास ए सॉलिड फायर, तो ये आपको जानकारी के लिए मैं बता रहा हूँ, लेकिन आपको इंटरव्यू में अगर पूछा जाएगा कि आग कितने प्रकार का है तो आप 6 प्रकार बता दीजिए। तो ये 6 प्रकार का क्या क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। Class A solid fire, class B liquid fire, class C gaseous fire, class D metal fire, class E electrical fire and class F that is fat related fire.
हम उसको किचन फायर भी बोलते हैं, क्योंकि फैट ज़्यादातर किचन में ही होता है, तो इसलिए फैट रिलेटेड जो फायर है, जैसे कोई भी फैट, तो उसको हम क्लास एफ में एफ प्रकार के फायर बोलते हैं। तो चलिए मैं ये 6 प्रकार का फायर मैंने आपको बता दिया। तो आप इंटरव्यू में आपको मतलब ज़्यादा इलेबोरेट करने की ज़रूरत नहीं है, आप 6 प्रकार बता दीजिए, class A, class B, class C, class D and class E and F, और उसका नाम बता दीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ज़्यादातर पूछा जाता है, which is the best fire extinguisher used for electrical fire. कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर इलेक्ट्रिकल फायर के लिए बेस्ट है एक्सटिंग्विश करने के लिए, मतलब इलेक्ट्रिकल आग को बुझाने के लिए कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर बेस्ट है। तो आंसर है CO2। Answer है CO2 fire extinguisher, that is gas type. CO2 fire extinguisher best है इलेक्ट्रिकल फायर के लिए। इसके अलावा CO2 से हम लिक्विड फायर को भी बुझा सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, what is the meaning of assembly point. तो दोस्तों ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है फायर सेफ्टी के लिए। तो ज़्यादातर पूछा जाता है असेंबली पॉइंट के बारे में कि असेंबली पॉइंट क्या है। तो असेंबली पॉइंट वो होता है जब आग लगता है तो लोगों को सुरक्षित जगह पे लेके जाना है, तो जिस जगह पे लोगों को इकट्ठे करते हैं उसी जगह का नाम असेंबली पॉइंट होता है, क्योंकि वो अंडर कंट्रोल, security के अंडर कंट्रोल होता है। क्योंकि वो असेंबली पॉइंट का जो इम्पोर्टेंस है वो है कि एक जगह पे एक तो सुरक्षित हम लोगों को रख सकते हैं, और दूसरा जो है उनको काउंट करके हमें पता चलता है कि और कितने लोग जो कि फंसे हुए हैं अंदर। तो ये उसका इम्पोर्टेंस है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको इम्पोर्टेंस भी समझा दिया, लेकिन आपको अगर पूछा जाए असेंबली पॉइंट क्या है तो फिर आप इतना बता दीजिए, जब आप आग लगते हैं तो लोगों को सुरक्षित जगह पे स्थानांतरित करते हैं, जिस जगह पे हम उनको इकट्ठे करते हैं तो उस जगह का नाम असेंबली पॉइंट होता है। और हर ऑर्गेनाइजेशन में असेंबली पॉइंट मार्किंग किया जाता है, एक बॉक्स में कुछ लोगों का मतलब पिक्चर रहते हैं और उसको वहाँ पे मार्किंग किया जाता है और साथ में असेंबली पॉइंट भी लिखा जाता है। तो आप ज़रूर अपना यूनिट में ये देखिए असेंबली पॉइंट कहाँ पे है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए असेंबली पॉइंट कहाँ है, लोगों को डायरेक्ट करना है वहाँ पे कि आप चले जाइए असेंबली पॉइंट में। तो इसलिए असेंबली पॉइंट एक इम्पॉर्टेंट है, ज़्यादातर इसके बारे में पूछा जाता है इंटरव्यू में। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है, how many methods are there to extinguish the fire.
ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कितने मेथड्स है फायर को बुझाने का, कितने प्रकार, मतलब कितने प्रकार से हम फायर को बुझा सकते हैं। तो दोस्तों हम जानते हैं कि फायर का जो एलिमेंट्स है, जैसे मैंने पहले आपको समझाया था, जो तीन चीज से फायर सृष्टि होता है। एक तो फ्यूल है, मैं जस्ट एफ लिखता हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ। A fuel, then heat and oxygen, ठीक है। तो ये फ्यूल, हीट एंड ऑक्सीजन, ये फ्यूल, हीट, ऑक्सीजन जब है तो इसी में से किसी को भी हम कट कर देंगे या कंट्रोल कर लेंगे, किसी एक चीज को हम कंट्रोल कर देंगे तो आग बुझ जाएगी। तो इसीलिए फायर जो एक्सटिंग्विशिंग मेथड है, type of methods three, type of methods three, तीन प्रकार आग हम बुझा सकते, तीन प्रकार से हम आग बुझा सकते हैं। तो फर्स्ट जो है that is fuel. अगर फ्यूल कट कर देंगे, मतलब फ्यूल अगर कम कर देंगे तो अगर आग को खाने के लिए नहीं मिलेगा तो फिर आग फैलेगा नहीं, और जितना खाने को मिला उतना ही उतने में से ही वो खत्म हो जाएगा, जल के खत्म हो जाएगा। तो इसलिए इस मेथड का नाम जो है वो है स्टार्विंग मेथड। जो तीन प्रकार है, एक स्टार्विंग मेथड हो गया, दूसरा जो है हीट को कंट्रोल करके, अगर हीट जो ताप है उसको हम नियंत्रण करते हैं, ताप को हम कम करते हैं तो फिर आग बुझ जाता है। तो उसका जो उस मेथड का नाम है कूलिंग मेथड। अगर हीट को कंट्रोल करेंगे तो उस मेथड का नाम हो जाएगा कूलिंग मेथड, मीन्स ठंडा करके। Then next जो है ऑक्सीजन को कट ऑफ करके, ये हो गया, ये हो गया। ऑक्सीजन को कट ऑफ करके अगर हम फायर को बुझाएंगे, आग को बुझाएंगे, तो उस मेथड का नाम है स्मूदरिंग मेथड। तो ये तीन मेथड है, three methods are there to extinguish fire. तो आपको जस्ट नाम बताना है, मैंने आपको तो समझाया कि क्या क्या कैसे कैसे होता है, लेकिन आपको जस्ट यही बताना है कि there are three methods, मतलब तीन मेथड्स है आपको बुझाने का। एक स्टार्विंग मेथड, दो कूलिंग मेथड, तीन स्मूदरिंग मेथड। ओके, नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो भी इंपॉर्टेंट है। If the fire is beyond your control then what next. अगर आप आग बुझाने गए, अगर आप देखते हैं कि आग आपके कंट्रोल से बाहर है, आप नहीं बुझा सकते, तो फिर आप क्या करेंगे? ये ज़्यादातर इंटरव्यूअर क्वेश्चन करते हैं। अगर आपसे नहीं पूछता है तो फिर आप क्या करेंगे? तो आप बस सिंपल, आप ऐसे तो इन्फॉर्म तो कर दिया सीनियर को, लेकिन अगर बाय the way आप अकेले हैं तो फिर आप क्लाइंट को इन्फॉर्म कीजिए, क्लाइंट से परमिशन लीजिए और फायर ब्रिगेड को कॉल कर दीजिए। बाय that time तब तक आप क्या करेंगे, तब तक आसपास का कुछ वैल्यूएबल चीज़, आसपास का जितने फ्यूल्स, मतलब मैंने पहले बताया कि आपको अगर खाने को मिलेगा तो फिर वो फैलता रहेगा, तो इसलिए उसके आसपास से कुछ ऐसा कुछ जो कि जैसे पेट्रोल डीजल या तो गैस सिलेंडर या तो कोई वैल्यूएबल चीज़ें, तो उसको आपको हटाना है। जो जैसे पेट्रोल डीजल बहुत जल्दी उसमें आग लग सकता है, तो इसलिए आसपास है तो उसको फिर आप हटाइए वहाँ से, और वैल्यूएबल चीज़ों को भी हटाइए। साथ साथ आसपास का कोई भी जो सामान में आग लग सकता है तो उसको भी आप हटाने की काम कीजिए। तो आप अगर इतना करेंगे फिर बाय that time आपको क्या सपोर्ट मिल जाएगा। जो फायर ब्रिगेड ने आपको, फायर ब्रिगेड को आपने कॉल किया तो उन लोग आ जाएंगे, फिर वो लोग कंट्रोल लेंगे। तो चलिए दोस्तों, तो ये इसका जो सीधा आपको बताना है, if the fire is beyond your control then what next. आपको स्ट्रेट बताना है कि अगर मैं मुझसे अगर नहीं होगा तो इमीडिएटली मैं क्लाइंट को इन्फॉर्म करूंगा और क्लाइंट के परमिशन से मैं फायर ब्रिगेड को कॉल करूंगा। तो दोस्तों नेक्स्ट इमीडिएटली जैसे आप बताएंगे इसे, तो फिर आपसे जानने की कोशिश करेंगे इंटरव्यूअर कि what is the number of, तो ये बात का क्वेश्चन है, मैं पहले तो एक और क्वेश्चन मैं बता देता हूँ आपको। तो चलिए मैं इसको ही बता देता हूँ पहले, what is the number of fire brigade. तो दोस्तों सुरक्षाकर्मी को पता होना चाहिए कि फायर ब्रिगेड का नंबर क्या है। एक तो जो कि कॉमन जो 101 है, और साथ साथ आपको लोकल फायर ब्रिगेड का भी नंबर आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा आपके उसके साथ साथ आपका एम्बुलेंस की नंबर होना चाहिए। जैसे एम्बुलेंस ऐसे कॉमन जो है वो है 102, फायर 101 और पुलिस जो है 100। ये आपके बिल्कुल मतलब आपको याद रहना चाहिए। तो दोस्तों जो पहले था 7 नंबर का क्वेश्चन, मैं अभी उसमें आ रहा हूँ। तो what are the fire gadgets are used, what are the fire gadgets used for fire control. Fire control के लिए कौन सा कौन सा गैजेट्स यूज किया जाता है, मीन्स फायर इक्विपमेंट, कौन सा कौन सा इक्विपमेंट यूज किया जाता है, ये आपसे पूछ सकता है, क्योंकि ये एक वाइटल पॉइंट है। आग संबंधित जो भी क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस, ऑल क्वेश्चंस are बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपको कुछ भी यहाँ से कुछ भी आपको पूछ सकता है। तो दोस्तों आग के संबंधित नेक्स्ट जो क्वेश्चन था कि what are the fire gadgets used for fire control, मतलब कौन सा कौन सा फायर इक्विपमेंट जो कि हम यूज़ करते हैं आग कंट्रोल के लिए। तो दोस्तों फर्स्ट हम पहले ही बताएंगे कि फायर एक्सटिंग्विशर तो है ही है, इसके अलावा देखिए, एक फायर को कंट्रोल करने के लिए हमें बहुत सारा उपकरण की हमें इंस्टॉल करना पड़ता है। जैसे कोई इंडिकेटर है, जैसे फायर अलार्म है, फायर पैनल है, स्मोक डिटेक्टर है, हीट डिटेक्टर है, then hydrant system है। तो ये सारा चीज़ जो है ये फायर गैजेट्स के अंदर आते हैं। Then hose pipe है, तो वाल्व है, तो ये सारा चीज़ जो आप मतलब जो भी फायर कंट्रोलिंग के लिए लगता है तो उसको हम फायर गैजेट्स बोलते हैं। तो आप कुछ का नाम बता दीजिए, fire extinguisher, fire panel, heat detector, smoke detector, कुछ भी आप बता दीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, what is the full form of FACP? तो अभी अभी मैंने बताया आपको, लेकिन आपको पता, ऐसे तो हो सकता है आपको पता है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। ये FACP means fire alarm control panel, जो शॉर्ट में बोला था फायर पैनल। तो FACP का फुल मतलब इसमें फुल फॉर्म है फायर अलार्म कंट्रोल पैनल। तो दोस्तों ये FACP clear हो गया। ये भी पूछ सकता है कि what is FACP, तो FACP fire alarm control panel. Next जो क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, वो भी इंपॉर्टेंट है, which fire extinguisher is used for multiple fire, to extinguish the fire, multiple fire, to extinguish multiple fire. तो कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर जिससे हम मल्टीपल फायर, मतलब जैसे A B C D कितने फायर्स हो गए, 6 प्रकार के फायर हो गए, तो कौन सा एक्सटिंग्विशर है जो जिससे हम मल्टीपल फायर को बुझा सकते हैं, वो है ABC powder type, वो है ABC powder type. तो दोस्तों ये जो जानकारी मैंने आपसे शेयर किया, ये फायर रिलेटेड जितने सारे क्वेश्चंस, तो आप जरूर इस चीज़ को आप फॉलो कीजिए। अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो भी आपको ज़रूरत है। अगर आप यूनिट में काम कर रहे हैं या तो सुरक्षाकर्मी के काम करना चाहते हैं तो भी आपको ज़रूरत है। तो इसीलिए ये जो फायर संबंधित जो भी क्वेश्चंस मैंने बताया आपको, all are vital, all are important, आप इसका तैयारी कीजिए, तैयारी करके जाइए, तो आपका जो इंटरव्यू है फायर संबंधित कोई भी क्वेश्चंस आएगा तो फिर आप उसका रिप्लाई दे सकते हैं। तो thank you दोस्तों, thank you very much for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड जय हिंद।